दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 20 अगस्त सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है, श्रावण मास है, शुक्ल पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि चतुर्थी है और आज का वार है रविवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो हस्त नक्षत्र पूरे दिन और पूरे रात रहेगा। योग साध्य है, रात्रि नौ बज के अट्ठावन मिनट तक आगे शुभ योग है। तो योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ और योग कारक है, तो इसका पूरा पूरा सदुपयोग कीजिएगा। करण वणिज है, सुबह ग्यारह बज के पच्चीस मिनट तक आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बजे का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के उनसठ मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बाद साढ़े चार से शाम छह बजे के बीच रहेगा। इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के चार मिनट से बारह बज के छप्पन मिनट के बीच में है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है शाम पांच बज के पंद्रह मिनट और शाम छह बज के सात मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पश्चिम दिशा में, तो पहली कोशिश तो ये करें कि पश्चिम दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है, तो परिहार करके निकले। परिहार बहुत सरल है, पश्चिम की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा घी दलिया या पान खाइए, पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें, उन्हें मनाएं, उनसे प्रार्थना करें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। ऐसा करेंगे तो यात्रा अच्छी रहेगी, दिशाशूल आपको परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह सात चालीस से लेकर दोपहर बारह बज के तीस मिनट तक, फिर दोपहर दो बज के दस मिनट से दोपहर बाद तीन बज के चालीस मिनट तक, फिर शाम सात से रात्रि नौ बज के तीस मिनट तक। ये तीनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ है, योग कारक है। तो अच्छे अच्छे एफर्ट्स करें, कोशिश करें, तो फिर इसी समय काल में करेंगे तो सफलता के चांसेस आपको ज्यादा मिलेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों कन्या है, यानी चंद्रमा कन्या राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले अपने ननिहाल पक्ष से रहेंगे लाभान्वित। वहीं वृष राशि वाले अपनी तेज बुद्धि सूझबूझ से जो भी अच्छे अच्छे निर्णय लेंगे उससे बहुत आगे रहेंगे। और मिथुन राशि वाले आज घर में हो रही कलह से अवसाद में आ सकते हैं, तो थोड़ा धैर्य बनाए रखें। और कर्क राशि वाले आज आत्मविश्वास से लबरेज रहेंगे। लेखक, शिक्षक आदि कलम से जुड़े हुए जो लोग हैं उनके लिए अच्छा दिन है। सिंह राशि के लोग अपनी वाणी से करेंगे आज सबको प्रभावित, तार्किकता आपकी पहचान बनेगी। वहीं कन्या राशि वाले आज अपने लिए किसी ऐसे साथी की तलाश करेंगे जो उन्हें अच्छे से समझ सके। तुला राशि वाले आज किसी बड़े निवेश से बचें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। वृश्चिक राशि वाले आज किसी मनोकामना को पूरा होते हुए देखेंगे। वहीं धनु राशि वाले पाएंगे प्रमोशन और इंक्रीमेंट के चांसेस। मकर राशि वाले धार्मिक स्थान की यात्रा पे जा सकते हैं आज। वहीं कुंभ राशि वाले किसी विवाद से बचें, आपकी कही हुई कोई बात किसी को लग सकती है आज कड़वी। और मीन राशि वाले आज पा सकते हैं पार्टनरशिप में व्यापार का अवसर।
दर्शकों, अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशेष उपायों को जो जीवन को सुगम, सुरक्षित, सुंदर बना देते हैं। अंत में करेंगे ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, दुनिया भर के जान पहचान वालों में कोई कोई ही आपका मित्र हुआ करता है। भारत जैसे देश में कर्ण और श्री कृष्ण जैसे मित्रों ने, श्री राम जैसे मित्रों ने मित्रता का एक ऐसा पैमाना निश्चित किया कि हर कोई उसके आसपास भी नहीं पहुंच पाता। और वास्तविकता भी यही है कि चाहे एक हो, दो हो, लेकिन मित्र आपके इसी प्रकार के होने चाहिए। इस संबंध में आचार्य चाणक्य कहते हैं कि आतुरे व्यसने प्राप्ते दुर्भिक्ष शत्रु संकटे राजद्वारे शमशाने च यस्ति तष्टति स बांधवे। यानी कि बीमार होने पर, दुख के समय, अकाल पड़ने पर, शत्रु की ओर से संकट आने पर और राज दरबार में तथा किसी परिजन की मृत्यु के समय, इन सब स्थितियों में जो साथ नहीं छोड़ता, वास्तव में वही आपका सच्चा मित्र, आपका सच्चा बंधु होता है। तो आज की ज्ञान चर्चा का सार ये है कि आप स्वयं में भी ऐसे ही सद्गुण उत्पन्न करें ताकि किसी ना किसी को एक अच्छा मित्र मिल सके और आप भी जब किसी से मित्रता बनाएं तो देखें कि उसमें क्या ये गुण है या नहीं है। तो दर्शकों, आप करते हैं चर्चा उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप अड़चनों, असफलता को अपने जीवन से बहुत दूर करते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, कॉन्फिडेंस से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आज आप सभी लोग भगवान सूर्य को कुमकुम, लाल पुष्प और गुड़ मिले हुए जल से अर्घ दें। सूर्य शतनाम के 27 पाठ करें। साथ ही आज भगवान गणेश जी के मंदिर में यदि आप केले बांट देते हैं और साथ में गणेश सहस्त्र नाम के दो पाठ करते हैं तो आने वाला पूरा वर्ष बहुत ही सुंदर योग कारक ईश्वरीय अनुकंपा के साथ बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। ऐसे दर्शकों, आप में से जो लोग आर्थिक रूप से परेशान चल रहे हैं, बहुत प्रयास करने के बाद भी स्थिति नहीं सुधर रही है, साथ ही वो लोग जिनका वैवाहिक जीवन बहुत ज्यादा खराब चल रहा है, लगातार कोई ना कोई समस्या, आपसी मनमुटाव, इन सब स्थितियों की वजह से जीवन नीरस सा होने लगा है, तो ऐसी स्थिति में आप आज से एक सटीक, शुद्ध, सात्विक भगवान श्री कृष्ण की साधना करके इस समस्या से बाहर आइए। आपको इसके लिए करना यह है कि नित्य भगवान गणेश जी और श्री कृष्ण की पंचोपचार से पूजन करें। भगवान श्री कृष्ण को माखन मिश्री, तुलसी दल का भोग लगाएं, 21 मोर पंख द्वारा उनका श्रृंगार करें, कमल का इत्र उन्हें अर्पित करें। इसके बाद में तुलसी माला या वैजंती माला के द्वारा नित्य 11 माला 21 दिन तक इस बहुत ही सटीक विशिष्ट मंत्र की आपको करनी है। मंत्र ध्यान से समझिएगा, मंत्र इस प्रकार है: श्रीम ह्रीम क्लीम कृष्णाय गोविंदाय स्वाहा। मंत्र फिर से समझते हैं, श्रीम ह्रीम क्लीम कृष्णाय गोविंदाय स्वाहा। इस प्रकार से इस मंत्र की 11 माला का जाप आप कीजिए। इसका प्रभाव तो तीसरे चौथे दिन से ही आपको दिखने लगेगा, लेकिन 21 दिन बाद तो आप स्वयं चकित हो जाएंगे इसके प्रभाव का अनुभव करके। आगे नित्य आप एक माला करते रहिए, कभी जीवन में आपको कोई समस्या नहीं आएगी।
ऐसे ही आर्थिक समस्याओं से मुक्ति के लिए और बेरोजगारी की समस्या से निजात पाने के लिए आप आज के दिन से भगवान सूर्य की एक बहुत ही विशिष्ट आराधना कर सकते हैं। इसके लिए आप सूर्य भगवान को गुड़, कुमकुम, लाल पुष्प और केसर मिले हुए जल से अर्घ दें और सूर्य यंत्र सामने रखकर एक लाल वस्त्र पर जिसपे गेहूं की ढेरी बनी हो उस पर सूर्य यंत्र रखें, पंचोपचार से उनका पूजन करें। फिर अपनी समस्या कहकर आर्थिक सफलता, नौकरी, व्यापार का आशीर्वाद मांगे। फिर इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की पांच माला का जाप नित्य करना शुरू कर दें। मंत्र बहुत ही छोटा लेकिन बहुत सटीक है। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य श्रीम, ओम ह्रीं घृणी सूर्य आदित्य श्रीम। इस प्रकार से पांच माला का जाप करें। तीन चार महीने बीतते बीतते आपको अपने भीतर एक विशिष्ट ऊर्जा, एक शक्ति का संचार अनुभव होगा और भगवान भास्कर की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति बहुत ही जबरदस्त तरीके से मजबूत होगी और आपको यश, नाम, सम्मान भी मिलेगा। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी बड़ी समस्याओं का अंत कर रहे हैं, आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है अरविंद सिंह जी की। 15 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे, आठ बज के बाईस मिनट सुबह और जन्म स्थान अजमेर। प्रश्न किया है, क्या काम धंधा करें, भाग्योदय कब होगा? देखिए अरविंद जी, आपका धनु लग्न है, धनु ही राशि है, लग्नेश गुरु आपके आय भाव में है। इसके अलावा भाग्य का मालिक सूर्य, कर्म के मालिक बुध के साथ बारहवें भाव में बैठे हैं। तो ये सारी स्थिति दर्शा रही है कि आप जन्म स्थान से दूर जाकर भोजन संबंधित, शिक्षा संबंधित इस प्रकार का कोई व्यवसाय कर लीजिए। भाग्योदय लायक समय आपका अभी भी चल रहा है। बस आप दूर जाकर अपना काम शुरू कीजिए और मंगल के जाप अवश्य करवा लीजिए, फिर देखिए कैसे आपको सफलता मिलती है। आज की दूसरी जन्म पत्रिका हमारे पास आई है हमारी दर्शक मुक्ता जी की। चार मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे का जन्म है, शाम छह बज के सैंतीस मिनट, उदयपुर। प्रश्न है, विवाह कब तक होगा, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा? मुक्ता जी, आपका सिंह लग्न है, धनु राशि है, सप्तम यानी विवाह भाव में सूर्य बुध शुक्र है और सप्तमे शनि केतु के साथ अष्टम भाव में गए और सौभाग्य कारक गुरु भी नीच राशि में स्थित है। अब ये सारी स्थिति वैवाहिक जीवन के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। आप घट विवाह अवश्य करवा लीजिएगा। साथ ही द्वितीय भाव में राहु मंगल स्थित है तो ये अंगारक दोष है, इसकी शांति करवाइए और इसके साथ साथ शनि गुरु के जाप भी आप करवा लीजिए। आपका विवाह अगले वर्ष के अंत में यानी दिसंबर सन 2024 में हो जाएगा। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा।
मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि आप जब हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही साथ एक निवेदन है कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करें, क्योंकि जो प्रकृति है ये भगवती है, इनकी सेवा करते रहें। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।
गुड मॉर्निंग, मैं हूं दीप्ति शर्मा और आप सभी का स्वागत करती हूं News18 के हमारे इस खास कार्यक्रम bhagyam में और bhagyam के इस विशेष सेगमेंट में, जहां पर आप और हम हर रोज ऑरेकल कार्ड के जरिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है और यदि किसी प्रकार का कोई हर्डल है, कोई सिचुएशन है, तो हम कैसे इजीली, बहुत ही आसान और नॉमिनल रेमेडीज के साथ हम इसे कंप्लीट कर सकते हैं, खूबसूरत दिन बना सकते हैं। और इसके लिए जो हम रीडिंग करते हैं, आप तो जानते ही हैं, 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। यदि आपको नहीं पता कि कौन सा है आपका मूलांक, तो एक एग्जाम्पल देके बताना चाहूंगी। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 24 यानी कि 24, तो 2 और 4 को जब आप जोड़ते हैं तो जोड़ आता है नंबर 6, तो नंबर 6 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 20 अगस्त 2023 और आज की जो तारीख को अगर हम जोड़ते हैं 20 को, आप तो जानते हैं 0 को हम नहीं लेते हैं, तो नंबर 2 आज की तारीख का मूलांक है, जिसके कि स्वामी होते हैं चंद्रमा यानी कि मून। चंद्रमा एक बहुत ही पावरफुल प्लैनेट हैं हमारे सोलिटरी सिस्टम के, क्योंकि चंद्रमा जो हैं वो रात के बिल्कुल स्वामी हैं और कहीं ना कहीं उनकी जो एनर्जीज है, उनकी जो पावर है, वो हमारी साइकिक एबिलिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं हमें इफेक्ट करती है, हमें इमोशनली, मेंटली बहुत ज़्यादा हमें सपोर्ट भी करती है। तो चंद्रमा जो है जितना ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं उतनी ही हमारी लाइफ में बहुत सारी बातों की जानकारी हमें पहले ही हो जाती है। For example psychic power, psychic power को बढ़ाते हैं। साइकिक पावर का अर्थ क्या होता है? एक नॉर्मल व्यक्ति है, उसके अंदर कुछ एक ऐसी शक्ति को उसने जागृत कर लिया है जिसके माध्यम से वो असाधारण कार्य कर सकता है। उदाहरण के तौर पे, क्योंकि असाधारण कार्य ना हम सभी के जीवन में जितने भी लोग इस संसार में मौजूद हैं, सबके भीतर कोई ना कोई एक ऐसा असाधारण टैलेंट मौजूद है जो कि दूसरे से उसे भिन्न बनाता है। तो कहीं ना कहीं ये जो पावर है ये हमें चंद्रमा के माध्यम से आती है, हमारी साइकिक पावर। कहीं ना कहीं ये जो पावर है हमें ये बताती है कि सामने वाला व्यक्ति जो है वो क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है। जितने भी ज्यादा आपने देखे होंगे जो पहुंचे हुए जो संत होंगे या जो सिद्ध होंगे, जो योगी होंगे, जो हठ योग या राजयोग में होंगे, कहीं ना कहीं उनके ऊपर चंद्रमा का इंपैक्ट जो है वो बहुत ही पॉजिटिवली पड़ रहा होता है, क्योंकि हमारी शरीर की जो नाड़ियां जो हैं, सूर्य की नाड़ी और चंद्र नाड़ी, कहीं ना कहीं इनका बैलेंस ही हमारी लाइफ को जो है वो आगे ग्रोथ देता है और हमारी लाइफ फोर्स एनर्जी को बढ़ाता है। कई बार मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने आध्यात्मिक अनुभव लोगों के साथ शेयर करने लगते हैं, अपनी इस प्रकार की साइकिक पावर्स का एक प्रकार से कहते हैं कि प्रदर्शन करते हैं। तो इस चीज को आध्यात्म में और सामाजिक स्तर पर भी अगर हम बात करें तो बिल्कुल भी सही नहीं माना गया है। अपने आध्यात्मिक अनुभव को या अपनी पावर्स को बहुत ज्यादा लोगों के समक्ष शो नहीं करना चाहिए। तो आइए दोस्तों, बिना देर किए अपने कार्यक्रम की हम शुरुआत करते हैं और जानते हैं आज मूलांक एक के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें क्या गाइड कर रहे हैं 20 अगस्त 2023 के लिए। स्वाभाविक सी बात है, आज चूंकि मूलांक एक की बात हो रही है तो sun and moon both energies are very powerful. So let's see, मूलांक एक के लिए कहा जा रहा है वाइज वन। देखिए, हमने मूलांक एक की बात की, अंक जो है वो सूर्य का है, लेकिन चंद्रमा की ब्लेसिंग्स भी आज साथ में हैं। कार्ड को आप देख सकते हैं किस प्रकार चंद्रमा की ब्लेसिंग है साथ में। आज कहा जा रहा है मूलांक एक के जातकों को कि आपके भीतर आज आप एक बहुत स्फूर्ति महसूस करेंगे। कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा कि कुछ चीजों के बारे में आपने पढ़ा नहीं होगा, लेकिन आप जानते हैं कि उस कार्य को कैसे करना है। तो कुल मिला के ऑटोमेटिक जो विजडम है, जो डिवाइन विजडम आपके पास है, वो आज आपके दिन को पूरी तरह से कार्य कराएगा। तो कहीं ना कहीं आपकी जो सफलता है वो आपकी डिवाइन विजडम पर निर्भर करती है। आज चैलेंजेस आएंगे आपके सामने। देखिए, जब तक चैलेंजेस नहीं आएंगे आपको कैसे पता चलेगा कि आप कितने पावरफुल हैं। तो आज चैलेंजेस आपके सामने आएंगे, लेकिन इन चैलेंजेस को आप बहुत ही इजीली ओवरकम कर पाएंगे अपनी विजडम की वजह से, डिवाइन विजडम की वजह से। आज पूरी तरह से आपके ऊपर ब्लेसिंग्स बनी हुई हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक दो के लिए हमें हमारे एंजल्स, एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 20 अगस्त 2023 के लिए। आज की तारीख का मूलांक है नंबर दो और अब हम मूलांक दो की ही बात कर रहे हैं और हमसे कहा जा रहा है शी वॉल्फ का कार्ड। देखिए, हम मून की बात कर रहे हैं, नंबर दो की बात कर रहे हैं और हमारे पास मून कार्ड ही आ रहे हैं। तो जिन जिन जातकों के लिए आज चंद्रमा का इंपैक्ट पॉजिटिवली पड़ रहा है, कहीं ना कहीं मून कार्ड उनके लिए आ रहे हैं। मूलांक दो के जातकों को कहा जा रहा है आज आपकी एनर्जीज बहुत अच्छी हैं। आज आप जो भी पैशनेटली अपना काम करेंगे, आप देखेंगे कि आपकी जो परफॉर्मेंस है वो पहले से बहुत बेहतर है। आपके बोलने में, आपकी प्रेजेंटेशन में वो चीज नजर आएगी। और डिवाइन आपको क्या कह रहे हैं कि कोई व्यक्ति अगर आपके समक्ष अगर ऐसा कोई कार्य कर रहा है जो कि आपके लिए ठीक नहीं है, समाज के लिए या जन कल्याण के लिए ठीक नहीं है, तो आज आपको उसको स्पेशली रोकना चाहिए। कहीं ना कहीं आज आप गलत के विरोध में भी खड़े हो सकते हैं, क्योंकि वोल्फ कार्ड आ रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको जो है चंद्रमा की फुल सपोर्ट आज मिली हुई है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए हमारे एंजल्स, हमारे एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 20 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक तीन के लिए हमसे कहा जा रहा है, ट्रेडर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन वित्तीय संबंधी मामलों में आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता है। कहीं ना कहीं अपने इमोशंस को आप कंट्रोल में रखें और इमोशंस को कंट्रोल में रखकर ही किसी प्रकार का निर्णय लें, फिर चाहे वो आपके इन्वेस्टमेंट का हो, किसी को धन देने का हो या किसी भी प्रकार का स्पेशली फाइनेंसेस से रिलेटेड कोई भी कार्य हो। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं मूलांक तीन के, अगर कोई जातक व्यवसायी हैं, अगर उनका ट्रेडिंग का काम है या वस्त्रों का कार्य है तो बहुत अच्छा आज आपका चलने वाला है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं, एंजल एंसेस्टर्स क्या बता रहे हैं आज मूलांक चार के लिए आज 20 अगस्त 2023 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है वाटर गार्डन का कार्ड है। देखिए मैंने आपसे पहले भी कहा था, चूंकि चंद्रमा का दिन है, इंपैक्ट बहुत अधिक है, तो कहीं ना कहीं हमारे इमोशंस पर उसका इफेक्ट आएगा। तो मूलांक चार के जातकों को क्लियर कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको अपने इमोशंस को कनेक्ट करना है आपके रिलेशनशिप पर। देखिए कोई कोई दिन ऐसा होता है जब आप बहुत ज्यादा वीक फील कर रहे होते हो या बहुत ज्यादा आप हाई फील कर रहे होते हो, it all depends on the energy. तो कहीं ना कहीं आज की जो एनर्जीज हैं आपकी, वो आपकी इमोशंस के ऊपर बहुत कुछ निर्भर करेगा आज का आपका दिन। आज आप है ना माइंड से, लॉजिकल माइंड से थोड़ा सा कम, लेकिन अपने इमोशन से ज्यादा जिएंगे। तो आपको कहा जा रहा है कि अपने इमोशंस को बैलेंस रखें, किसी भी प्रकार से नेगेटिव थॉट प्रोसेस में ना लेके जाएं। आज ऐसा हो सकता है कि आज आप अपने पास्ट में जिएं कि मैं पहले ऐसे करती थी, मेरे साथ ये था। तो आपको क्या करना है, अपने पास्ट से आज आपको बाहर निकलना है। आज आपको अपने उन इमोशन से बाहर निकलना है जो कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी को डाउन करते हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमारे को एंजल एंसेस्टर्स आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 20 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक पांच के लिए हमें कहा जा रहा है ड्रम का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज का दिन आपका बहुत अच्छा है। कहीं ना कहीं आज के दिन आपकी जो ग्रोथ है वो निर्भर करेगी आपकी प्लानिंग के ऊपर। यदि आपकी प्लानिंग प्रॉपर है, सही तरीके से आप स्टेप बाय स्टेप प्लानिंग आपकी की हुई अपनी लाइफ को लेके, फिर चाहे आपका बिजनेस हो या आपका परिवार हो या आप अगर एक स्टूडेंट हो तो आपके आगे का पढ़ाई लिखाई हो, कहीं ना कहीं हर चीज जो है प्रॉपर प्लानिंग से अगर आपकी है तो नो डाउट सफलता आपको अवश्य मिलेगी, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप आपको पता है कि आपको क्या करना है, किसी प्रकार का कंफ्यूजन का स्टेट नहीं है। लेकिन यदि आज आपका फोकस आउट है, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, तो आज के दिन आपको विशेष ध्यान देने की जरूरत है कि जितना ज्यादा हो सके अपने आप को फोकस करें, विशेष तौर पर विद्यार्थी। और इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए आप सुबह या जब भी आपको समय मिले, अगर विद्यार्थी का समय नहीं मिल पाता तो जब भी आपको टाइम मिले आपको ओम का उच्चारण करना है और आपको अपने थर्ड आई पर यानी कि अपने आज्ञा चक्र पर आपको क्या करना है कि आपको चंदन का तिलक लगाना है, सो that आपको थोड़ी ठंडक दे, और पूरा आपको ध्यान केंद्रित करना है उस ठंडक की ओर, और आपको ओम का उच्चारण करना है। आप जानते हैं कि ओम का उच्चारण कैसे किया जाता है, अ उ म की तरह से, ठीक है। तो आप प्रॉपर उच्चारण करें।
आइए जानते हैं मूलांक छह के लिए हमारे एंजल एंसेस्टर्स हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 20 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक छह के लिए हमसे कहा जा रहा है मेडिसिन मदर का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको मातृ जो पक्ष से आपको एक शुभ समाचार मिल सकता है, उनकी तरफ से आपको सपोर्ट मिल सकता है। तो कुल मिला के स्त्रियों का सम्मान करना है, स्त्रियों को माँ बहन के रूप में आपको देखकर उनका सम्मान करना है। मैं यहाँ पर आपके पार्टनर की बात नहीं कर रही हूँ, या विशेष तौर पे मैं बात कर रही हूँ मातृत्व एनर्जी की, यानी कि मदर एनर्जी की। तो कहीं ना कहीं जो स्त्री ऊर्जा है, आज आप उनका सम्मान अवश्य ही करें, क्योंकि कहीं ना कहीं इसकी वजह से आपकी इनर नोइंग के ऊपर उसका इफेक्ट आने वाला है, आपके कार्य के ऊपर उसका इफेक्ट आने वाला है। जितना अधिक आप मान सम्मान देंगे आगे, उतना ही ज्यादा आपको ग्रोथ मिलने वाली है। भगवती की कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, देवी की कृपा बनी हुई है, और ऐसे में उसका सदुपयोग करना ना भूलें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए हमें हमारे एंजल्स एंसेस्टर्स आज हमें क्या गाइड कर रहे हैं 20 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक सात के लिए हमसे कहा जा रहा है व्हाइट विच का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कुछ चैलेंजेस आपके समक्ष आ रहे हैं। चैलेंजेस कैसे हैं कि कहीं ना कहीं आपका मॉरल डाउन होने की होगा, आपकी विल पावर जो है वो थोड़ी डाउन होगी, लेकिन आपको कहा जा रहा है कि एंड ऑफ द डे आपकी जो कहीं ना कहीं आपकी जो इच्छा शक्ति है, है ना, आपका भगवान के प्रति जो विश्वास है, उस चैलेंज को आप बहुत इजीली ओवरकम कर पाएंगे। और आपको एक लाइट बनकर रहना, लाइट बनकर रहना मतलब कि लोग आज आपको देख रहे हैं, आपसे इंस्पायर हो रहे हैं, कुल मिला के आज लोग आपकी तरफ आकर्षित हो रहे हैं। ऐसे में ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि किस प्रकार से आप अपने नकारात्मक और विपरीत परिस्थिति में भी आप हंस के, आप लव और कंपैशन के साथ अपने दिन को गुजारें। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं। आज 20 अगस्त 2023 के लिए हमें एंजल एंसेस्टर्स बता रहे हैं आज मूलांक आठ के लिए स्नेक का कार्ड है। आपको कहा जा रहा है आपकी ऊर्जाओं में परिवर्तन आया है। कुल मिला के या तो हो सकता है आपने जॉब शिफ्ट की हो कुछ ही दिनों में, या आपने कुछ चेंज किया हो व्यवसाय में, सोच में, टीम में किसी प्रकार का बदलाव आपने किया हो, अपने थॉट प्रोसेस में किसी प्रकार का चेंज किया हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपका सबकॉन्शियस माइंड जो है वो अभी भी पास्ट में अटका हुआ है। आपको कहा जा रहा है कि आपके अंदर एक परिवर्तन आया है, उस परिवर्तन को समय के अनुरूप एक्सेप्ट करना सीखें। पास्ट में ना जिए, पास्ट में जिएंगे आपका अपना नुकसान है, क्योंकि आज के दिन की जो ऊर्जा, खास तौर पर जब मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में भी कहा था कि चंद्रमा की दृष्टि अगर किसी प्रकार से अगर वो नेगेटिव एनर्जी में जा रहा है व्यक्ति, तो आज वो कंफ्यूज हो सकता है, पास्ट में अटक सकता है, इमोशनल इंबैलेंस हो सकता है। तो आज के दिन वही आपके साथ है कि अपने आप को इमोशनली आपको कंप्लीटली बैलेंस रखना है, पास्ट में नहीं जीना है, आपको आज अभी इसी वक्त इसी क्षण पर काम करना है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें हमारे एंजल एंसेस्टर्स क्या गाइड कर रहे हैं आज 20 अगस्त 2023 के लिए। और मूलांक 9 के लिए हमसे कहा जा रहा है, व्हाइट विच का कार्ड है, आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन कुछ चैलेंजेस आपके समक्ष आ सकते हैं, लेकिन आप बहुत ही आसानी से परमात्मा की सहायता से उसे आप ओवरकम कर लेंगे। कुल मिला के आज के दिन एक विशेष बात आपको और भी कही जा रही है कि आज आप घर से जब निकलें तो उससे पहले कवच का पाठ अवश्य करें। अभी कवच का पाठ जो है, आपके जो भी इष्ट देव हैं, आप जिनकी भी उपासना करते हैं, आप उनके कवच का पाठ कर सकते हैं। अगर आप नहीं जानते हैं किसी विषय को तो आप इंटरनेट से निकाल सकते हैं, अथ दिव्या कवचम, देवी का कवच कर सकते हैं और उसके बाद ही आप आगे की आज यात्रा करें। नो डाउट चैलेंज है, लेकिन ओवरकम आप इजीली कर लेंगे। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी 1 से लेकर 9 मूलांक तक की। हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।